नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों, CTET paper 2 SST के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक, उस टॉपिक का नाम है बौद्ध तथा जैन। इस टॉपिक से आपके एग्जाम में अब तक 20 क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और हर बार एग्जाम में एक या दो क्वेश्चन इस टॉपिक से जरूर से जरूर पूछे जाते हैं, इसलिए यह टॉपिक आपके एग्जाम के लिए बड़ा ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। आज की इस क्लास में बात करूंगा इस टॉपिक के कॉन्सेप्ट की, मैं बात करता हूं इसकी थ्योरी की। अगर आपने इस थ्योरी को अच्छे ढंग से समझ लिया तो आपके एग्जाम में किसी भी प्रकार का क्वेश्चन इस टॉपिक से बन जाए, आप उस क्वेश्चन को कर लेंगे। और मैं आपको ये भी यहाँ पर बताऊंगा कि कॉन्सेप्ट की जो आपकी किस लाइन से एग्जामिनर ने क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा है, आप यहाँ पर क्वेश्चन देख सकते हैं। बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों में से नहीं है, इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया है। अगला टाइप क्या है, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है महायान बौद्ध धर्म के अंतर्गत, इस प्रकार का क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगले टाइप की क्वेश्चन की मैं बात करूं, स्टेटमेंट के रूप में आपका क्वेश्चन पूछा जा चुका है, कथन कारण से संबंधित पूछा जा चुका है, आप यहां पर देख पा रहे होंगे। अगला क्वेश्चन यहां पर आ चुका है, मतलब कि आपके एग्जाम में तमाम इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आइए मैं सबसे पहले बात करता हूं इसकी थ्योरी की, उसके पश्चात मैं आपको क्वेश्चन को करवाऊंगा कि किस लाइन से आपका क्वेश्चन वहां पर पूछा गया है। टॉपिक आपका यहाँ पर आ चुका है जिसका नाम है नए प्रश्न नए विचार। आपके सिलेबस में भी इसी टॉपिक का नाम नए प्रश्न नए विचार है, जबकि आपको इस टॉपिक में बौद्ध और जैन धर्म के बारे में पढ़ना पड़ेगा। आइएगा मोस्ट इंपोर्टेंट कॉन्सेप्ट की यहाँ पर शुरुआत करते हैं। बुद्ध की कहानी। बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ थे, जिन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता था। उनका जन्म लगभग 2500 वर्ष पहले हुआ था। यह वह समय था जब लोगों के जीवन में तेजी से परिवर्तन हो रहे थे। महाजनपदों के कुछ राजा इस समय बहुत शक्तिशाली हो गए थे। यहाँ पर आपने क्या समझा? यहाँ पर बात की गई है बुद्ध की। बुद्ध का जो बचपन का नाम था वो था सिद्धार्थ। उनका जन्म लगभग 2500 वर्ष पहले हुआ था। ठीक, आपने यहाँ पर समझा। जब बौद्ध यानी कि जब बुद्ध पैदा हुए थे उस समय का जो दौर था वो तेजी से परिवर्तन का दौर था, यानी कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व का समय था, जो कि परिवर्तन का समय माना जाता है, महाजनपद काल का समय था। ठीक है, आगे आइए, मैं आगे आपको यहाँ पर बताता हूँ। ठीक है, बुद्ध जो थे, बुद्ध आपके क्षत्रिय थे, याद रखिएगा। बुद्ध बुद्ध कौन कौन थे? बुद्ध आपके क्षत्रिय थे तथा शाक्य नामक एक छोटे से गढ़ से संबंधित थे। युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घर के सुखों को छोड़ दिया था। मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन यहाँ पर आपके एग्जाम के लिए दी गई है। यहाँ पर आपने क्या क्या समझा? यहाँ पर बुद्ध कौन थे? बुद्ध आपके क्षत्रिय थे, ठीक है, क्षत्रिय थे। और वो किस गढ़ से संबंधित थे? वो आपके शाक्य नामक गढ़ से संबंधित थे। इतना आप याद रखिएगा, आगे आपको मैं यहाँ पर बता दूंगा। ठीक है, और उन्होंने जो ज्ञान प्राप्ति की थी वो बोध गया, यानी कि बिहार में पड़ता है वर्तमान में, एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की, अंततः उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। इसके बाद वे बुद्ध के रूप में जाने गए। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है ये आपके एग्जाम के लिए, इसे आप अपनी कॉपी पे नोट भी कर सकते हैं। बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति किस स्थान पर हुई? तो आंसर आपका होना चाहिए बोध गया। किस पीप मतलब कि किस वृक्ष के नीचे? पीपल के वृक्ष के नीचे। क्वेश्चन आपके एग्जाम में डायरेक्ट यहाँ से पूछा गया है। आइए मैं आपको क्वेश्चन यहाँ पर दिखाता हूँ। क्वेश्चन आपके एग्जाम में उस लाइन से इस प्रकार से यहाँ पर पूछा गया था, बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ, ठीक है, बोध गया, मगध, सारनाथ, वाराणसी। कौन सा राइट होगा? आप सभी लोग अब जान चुके होंगे, बोध गया जो कि बिहार में पड़ता है। कहाँ पर पड़ता है? बिहार में पड़ता है। आपका एक जिला भी है, वहीं से बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी पीपल के वृक्ष के नीचे। किस वृक्ष के नीचे? पीपल के वृक्ष के नीचे। आपने यहाँ पर जान लिया कि क्वेश्चन आपके एग्जाम में कैसा पूछा जाता है। आगे यहाँ पर बताया गया है कि उसके बाद वे बुद्ध के रूप में जाने गए। जब उनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई, बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हो गई, उसके पश्चात ही वो बुद्ध कहलाए। उसके पहले कौन थे? ये आपके थे सिद्धार्थ। उससे पहले ये आपके सिद्धार्थ थे। जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई उसके पश्चात ये बुद्ध कहलाए। बात आपको यहाँ पर याद रखने योग्य है। आगे मैं यहाँ पर बताता हूँ, यहाँ से ही वे वाराणसी के निकट एक स्थित सारनाथ स्थान है, ठीक है, वहां पर वे गए जहां उन्होंने पहली बार अपना उपदेश दिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर दी गई है। महात्मा बुद्ध ने अपना जो पहला उपदेश दिया था किस स्थान पर उन्होंने दिया था? वो उन्होंने दिया था सारनाथ नामक स्थान पर। किस स्थान पर? सारनाथ नामक स्थान पर उन्होंने सबसे पहले अपना उपदेश दिया था। आगे यहाँ पर लाइन दी गई है, कुशीनारा में मृत्यु से पहले शेष जीवन उन्होंने पैदल ही एक स्थान से दूसरे स्थान की यात्रा करने और लोगों को शिक्षा देने में व्यतीत किया। ठीक है, उनकी मृत्यु किस स्थान पर हुई? कुशीनारा नामक स्थान पर मृत्यु उनकी हो गई थी। मृत्यु से पहले वे क्या करते थे? वे पैदल यात्राएं किया करते थे एक स्थान से दूसरे स्थान, और लोगों को शिक्षा भी दिया करते थे। आगे यहाँ पर बात की गई है बुद्ध की शिक्षा से। बुद्ध ने शिक्षा दी कि यह जीवन कष्टों और दुखों से भरा हुआ है। किससे भरा हुआ है? कष्टों और दुखों से भरा हुआ है, और ऐसी हमारी इच्छा और लालसाओं के कारण होता है। कभी-कभी हम जो चाहते हैं वह प्राप्त कर लेने के बाद भी संतुष्ट नहीं होते हैं एवं और अधिक वस्तुओं की पाने की इच्छा करने लगते हैं।
बुद्ध ने इस लिप्सा तन्हा को तृष्णा कहा। बुद्ध ने शिक्षा दी कि आत्मसंयम अपनाकर हम ऐसी लालसा से मुक्ति पा सकते हैं। आपने यहाँ पर क्या समझा? आपने यहाँ पर समझा बुद्ध ने जो आप शिक्षा दी है वो शिक्षा क्या दी है? जीवन जो है वो कष्टों से भरा हुआ है, दुखों से भरा हुआ है, जिसका कारण क्या है? जिसका मुख्य कारण हमारी इच्छा और लालसा है। क्या है इसका कारण? इसका कारण हमारी इच्छा और लालसा है, ये कभी पूरी नहीं होती है। ठीक है, इसी को बुद्ध ने आगे कहा है। बुद्ध ने इसी चीज को कहा है लिप्सा यानी कि तन्हा। इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है तन्हा, तन्हा यानी कि तृष्णा, तन्हा या तृष्णा इसको बुद्ध ने कहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है आपकी। इस लाइन से यहाँ पर, इस लाइन से आपके एग्जाम में क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा गया है। क्वेश्चन भी मैं आपको यहाँ पर करवाऊंगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बात की गई सारनाथ स्तूप की। आपको यहाँ पर एक नीचे आपको चित्र दिखाया गया है, जो कि आपको यहाँ पर सारनाथ का चित्र यहाँ पर दिखाया गया है, ठीक है। इसकी मैं बाद में यहाँ पर बात कर लूंगा। सबसे पहले आपको मालूम होगा कि बुद्ध ने जो अपना पहला उपदेश, पहला उपदेश कहाँ पर दिया? पहला उपदेश दिया था सारनाथ में, ठीक है। तो यहाँ पर बात की गई है जो आपका सारनाथ है वहीं पर सर्वप्रथम उपदेश उन्होंने दिया था और बुद्ध की स्मृति में ही इस स्तूप का निर्माण भी किया गया है। किसका? सारनाथ का स्तूप किसकी स्मृति में? बुद्ध की स्मृति में इस स्तूप का यहाँ पर निर्माण किया गया है। इस लाइन से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। जो आपकी लिप्सा है यानी कि जो लालच, लालच है यानी कि लालसा है और इच्छा है, ये कभी नहीं समाप्त होती है, जिसके कारण जीवन में कष्ट दुख सब कुछ होता है। इसी को बुद्ध ने तृष्णा यानी कि तन्हा कहा है। आइए मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन करवाता हूँ। क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस प्रकार से पूछा गया है, बुद्ध द्वारा लालसाओं व इच्छाओं की तृष्णा को निम्नलिखित में से क्या बताया गया है? पिपासा बताया गया है, तृष्णा बताया गया है, तन्हा बताया गया या तीव्र इच्छा बताया गया है। कौन सा यहाँ पर राइट जवाब होगा? राइट जो जवाब यहाँ पर होगा वो हो जाएगा तन्हा। बुद्ध ने इसको तन्हा बताया, तन्हा। तृष्णा को क्या बताया? तृष्णा को तन्हा बताया है, ठीक है। लिप्सा, ठीक है, पिपासा नहीं लिप्सा इसको भी कह सकते हैं। ऐसी जो लिप्सा है उसको बुद्ध ने तृष्णा यानी कि तृष्णा को ही तन्हा के नाम से जानते हैं, ठीक है, तन्हा कहा है। राइट जो आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन इसका थर्ड यहाँ पर हो जाएगा। आपने यहाँ पर देखा आपकी एनसीईआरटी लाइन से किस प्रकार एग्जामिनर क्वेश्चन आपके CTET एग्जाम में पूछ लेता है। अगला क्वेश्चन भी यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन कैसे पूछा गया है कि निम्नलिखित स्तूपों में से किस एक उस स्थान के रूप में चिन्हित किया गया है जहां बुद्ध ने सबसे पहले अपना उपदेश दिया था। कहां पर दिया था? सारनाथ स्तूप के नाम से इसको जानते हैं, यानी कि सारनाथ वह जगह थी जहां पर बुद्ध ने सबसे पहली बार अपना प्रथम उपदेश दिया था। तो क्वेश्चन आपके एग्जाम में इस प्रकार से पूछे जाते हैं।
आगे यहाँ पर बात कर लेते हैं। यहाँ पर बात की गई है कि बुद्ध ने अपनी शिक्षा का सामान्य लोगों की प्राकृत भाषा में दी। यहाँ पर भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट लाइन है, जो आपके बुद्ध थे उन्होंने किस भाषा में लोगों को अपनी शिक्षा दी थी, वो भाषा थी प्राकृत। कौन सी भाषा थी? प्राकृत थी, जो कि सामान्य लोगों की भाषा थी। कैसी? जो सामान्य जन लोग इस भाषा को बोला करते थे, वह समझ सकते थे, इसी भाषा में उन्होंने इनकी शिक्षा दी। यहाँ पर साफ दिया गया कि सामान्य लोग भी उनके संदेश को समझ सकते थे। यहाँ पर आपका ये ये स्तूप, यहाँ पर सारनाथ का स्तूप यहाँ पर दिखाया गया है। और आगे बुद्ध ने कहा था कि क्या कहा कि लोग किसी शिक्षा को केवल इसलिए नहीं स्वीकार करें कि यह उनका उपदेश है, बल्कि वे अपने विवेक से मापें, ठीक है। यहाँ पर आपके लिए इम्पोर्टेंट लाइन दी गई है, ठीक है, समझिएगा आप सभी लोग। उपनिषद की यहाँ पर बात की गई, ठीक है। जो आपका महाजनपद काल की मैं बात कर लूं या बौद्ध धर्म की मैं बात कर लूं, उसी समय की यहाँ पर बात की गई। इसी समय बहुत से दूसरे अन्य चिंतक भी दार्शनिक प्रश्नों का उत्तर ढूंढने का प्रयास कर रहे थे। उनमें से कुछ मृत्यु के बाद जीवन के बारे में जानना चाहते थे, जबकि अन्य यज्ञों की उपयोगिता के बारे में जानने को उत्सुक उत्सुक थे, ठीक है। तो उस दौर में कुछ अन्य चिंतकों का भी जन्म हुआ जो कि किस बारे में चिंतित थे, वो यज्ञ यज्ञ जो होते हैं उनकी उपयोगिता क्या होती है, वो उन उन उनके प्रश्न जानने के लिए वो ज़्यादा उत्सुक थे। आगे आपका यहाँ पर बताया गया है कि ठीक है, यज्ञों की उपयोगिता और उनमें से अधिकांश चिंतकों का मानना था कि इस विश्व में कुछ ऐसा तो है कि जो कि स्थायी है, जो मृत्यु के बाद भी बचा रहता है। इसका वर्णन आत्मा एवं ब्रह्मा अथवा सार्वभौम आत्मा के रूप में उन्होंने किया, ठीक है। किस रूप में किया? आत्मा या सार्वभौमिक ब्रह्मा के रूप में उसका किया, ठीक है। आगे अंततः उन्होंने क्या पाया? आत्मा तथा ब्रह्मा एक ही है। यहाँ पर आपने क्या समझा? आपने यहाँ पर समझा बुद्ध काल में या महाजनपद काल में कह लूं कोई दिक्कत नहीं है, वहां पर कई चिंतकों का जन्म हुआ जिन्होंने यज्ञ के बारे में बात की, उपनिषद के बारे में बात की, इनका रहस्य क्या है, इनकी उपयोगिता क्या है। अंततः उन्होंने क्या पाया? अंततः उन्होंने पाया आत्मा एवं ब्रह्मा एक ही है। अंततः निष्कर्ष आपका यही सामने निकल कर आया, ठीक है। आगे यहाँ पर बात की गई है, यहाँ पर जो आपकी लाइन दी गई है मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है आपकी, इस लाइन से क्वेश्चन भी एग्जामिनर ने बनाकर आपके एग्जाम में पूछा है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप इस चीज को समझिएगा। ऐसे कई विचारों का संकलन उपनिषदों में हुआ है। ये उपनिषद उत्तर वैदिक ग्रंथों का हिस्सा थे। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? बस यही इसी लाइन से क्वेश्चन पूछा गया है। उपनिषद का जो शाब्दिक अर्थ होता है गुरु के समीप या पास बैठना। इन ग्रंथों में अध्यापकों विद्यार्थियों के बीच बातचीत का संकलन किया गया। प्रायः ये विचार सामान्य वार्तालाप के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं।
आपने यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात गौर की होगी, उपनिषद का शाब्दिक अर्थ। उपनिषद का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? गुरु के समीप बैठना। इसी पॉइंट से आपके एग्जाम में क्वेश्चन एग्जामिनर ने पूछा है। आइए मैं आपको क्वेश्चन यहाँ पर करवाता हूँ। क्वेश्चन एग्जामिनर ने इस प्रकार पूछा है, निम्न में से किस भारतीय साहित्यिक धरोहर का अर्थ गुरु के पास जाकर समीप बैठना है? कौन सा? उपनिषद, वेद, आरण्यक या पुराण। तो आपने वहां पर कौन सी चीज समझी जो कि गुरु के समीप बैठना दर्शाता है? आपने वहां पर समझी उपनिषद। उपनिषद, उपनिषद दो शब्दों से मिलकर बना है, उप प्लस निषद। उप प्लस निषद। उप का मतलब होता है पास, क्या मतलब पास में, और निषद का मतलब होता है बैठना। गुरु जी के पास में बैठना उपनिषद का शाब्दिक अर्थ होता है। आपने यहाँ पर क्या देखा? आपने देखा कि एग्जामिनर एनसीईआरटी की जो मुख्य लाइन होती है जिसका कुछ ना कुछ निष्कर्ष निकलता है, उसी लाइन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लेता है। ठीक है, यहाँ पर आपने समझ लिया कि जो उपनिषद का शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है गुरु के समीप बैठना। ठीक है, कौन कौन गुरु के समीप बैठ सकता था उसकी बात भी यहाँ पर की गई है, जो कि आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगी। ठीक है, तो आप यहाँ पर समझिएगा, जो गुरु के पास जो विद्यार्थी बैठते थे, ठीक है, या चर्चा कर से, करते थे, इन चर्चाओं में अधिकांश जो लोग थे वो पुरुष ब्राह्मण थे। कैसे ले? पुरुष ब्राह्मण थे तथा राजा हुआ करते थे। ज्यादातर राजा होंगे या ब्राह्मण होंगे। कभी-कभी गार्गी, अपाला, घोष, मैत्री जैसी जैसी जो स्त्रियां हैं विचारकों का भी उल्लेख मिलता है। यहाँ पर जो स्त्री की बात की गई वो यहाँ पर महत्वपूर्ण है। ठीक है, स्त्रियां जो आपकी हैं वो यहाँ पर महत्वपूर्ण है। उपनिषद, ठीक है, उपनिषद की यहाँ पर बात की जा रही है, जो गुरु से ज्ञान लेता था उनके समीप बैठता था। ठीक है, उन स्त्रियों की यहाँ पर बात की गई जिनमें गार्गी आपकी प्रमुख है, अपाला है, घोषा है, मैत्रेयी है। ठीक है, इन महिलाओं का भी उल्लेख मिलता है जो कि इम्पोर्टेंट है। और अपनी विद्वता के लिए ये जानी जाती हैं। विद्वता यानी कि ये विदुषी महिलाएं थी, इनको ज्ञान अधिक प्राप्त था, आगे यहाँ पर बताया गया है। और ये वाद विवाद में भी भाग लिया करती थी ये महिलाएं। ठीक है, निर्धन व्यक्ति इस तरह के वाद विवाद में बहुत कम हिस्सा लिया करते थे। इस तरह एक प्रसिद्ध अपवाद भी सामने आया है। अपवाद आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अपवाद क्या है? सत्यकाम जाबाल। सत्यकाम जाबाल इसका अपवाद है। सत्यकाम जाबाल का नाम उसकी दासी माँ के नाम पर पड़ा। सत्यकाम के मन में सत्य जानने की तीव्र जिज्ञासा उत्पन्न हुई। गौतम नामक एक ब्राह्मण ने उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में स्वीकार किया, जो कि आपका सत्यकाम जाबाल था उसको नीच जाति का समझा जाता था, यानी कि वो किसी दासी की माँ का पुत्र था ना, तो आगे बताया गया हुआ है अपने समय के सर्वाधिक प्रसिद्ध विचारकों में से एक बना, ठीक है। उपनिषदों में से कई विचारों का विकास बाद में प्रसिद्ध विचारक शंकराचार्य के द्वारा किया गया। आपने यहाँ पर क्या समझा? आपने समझा यहाँ पर जो सत्य काम इसका अपवाद माना जाता था, विदुषी यानी कि जो आपकी जो निचली जाति है उस श्रेणी से वो बिलोंग करता था, जिसको अत्यधिक ज्ञान प्राप्त था, वो एक प्रसिद्ध विचारक की श्रेणी में आ चुका था, जिसको किसी ब्राह्मण गुरु ने उसको शिक्षा दे दी थी। आगे मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है। आगे बताने से पहले एक पॉइंट आपके एग्जाम के लिए यहाँ पर दिया गया है, उस पॉइंट को आप सबसे पहले यहाँ पर समझ लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर बात की गई थी किसकी, यहाँ पर आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो भारतीय दर्शन की छह पद्धतियां भी बताई गई हैं, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है षड दर्शन यानी कि छह दर्शन की यहाँ पर बात की जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर है सदियों से भारत द्वारा सत्य की बौद्धिक खोज का प्रतिनिधित्व दर्शन छह शाखाओं ने किया है। वो छह कौन सी हैं? वैशेषिक, न्याय, सांख्य, योग, पूर्व मीमांस, वेदांत या उत्तर मीमांस के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। वैशेषिक है, न्याय है, सांख्य है, योग है, पूर्व है, मीमांस है, वेदांत या इसको उत्तर मीमांस मीमांस के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये छह आपके दर्शन बताए गए हैं, ठीक है। दर्शन की इन छह पद्धतियों की स्थापना क्रम से ऋषि कड़द, ऋषि कड़द ने किसकी की? वैशेषिक की की, गौतम ने किसकी की? न्याय की की, सांख्य की किसने की? कपिल ने की, ठीक है। सांख्य की कपिल ने। योग की मैं बात करूं, योग की किसने की? योग की आपकी पतंजलि ने की, ठीक है। योग की पतंजलि ने की। और पूर्व मीमांस या उत्तर वेद, और ठीक है, मीमांस की यहाँ पर बात की गई, पूर्व मीमांस की आपकी जैमिनी ने की और व्यास ने किसकी की? उत्तर मीमांस की इन्होंने ही की है, ठीक है। तो आपने यहाँ पर समझ लिया ऋषि और आपके छह दर्शन, ठीक है। तो आइए मैं आपको यहाँ पर आगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी यहाँ पर दिए गए हैं। आज भी देश में बौद्धिक चर्चा को दिशा देते हैं। जर्मन मूल के ब्रिटिश भारतविद फ्रेडरिक मैक्स मूलर के अनुसार दर्शन की इन छह शाखाओं का विकास कई पीढ़ियों के दौरान व्यक्तिगत विचारकों के योगदान से हुआ। यद्यपि एक दूसरे से भिन्न दिखते हैं, तथापि सत्य की उनकी समझ में आधारभूत तालमेल भी दिखता है। आइए मैं आगे यहाँ पर आपको बताता हूँ। यहाँ पर एक बात की गई है आपकी व्याकरणविद पाणिनि की, पाणिनि, ठीक है। इस युग में कुछ अन्य विद्वान भी एक चीज भी खोज रहे थे, ठीक है। उनकी प्रसिद्ध विद्वानों में एक पाणिनि भी हैं, ठीक है। संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना की, संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना किस विद्वान ने की?
वो की आपकी पाणिनि ने। किसने? व्याकरणविद आपके पाणिनि थे, ठीक है, उन्होंने ही की। उन्होंने स्वरों तथा व्यंजनों को एक विशेष क्रम में रखकर उनके आधार पर सूत्रों की भी रचना की। सूत्र बीजगणितीय सूत्रों में काफी मिलते जुलते हैं। इनका प्रयोग कर उन्होंने संस्कृत भाषा के प्रयोग के नियम लघु कर दिए, ठीक है। तो आपने यहाँ पर पाणिनि के बारे में समझा। पाणिनि ने संस्कृत भाषा की रचना की। किसकी? संस्कृत भाषा के व्याकरण की रचना इन्होंने की। अब यहाँ पर बात करेंगे जैन धर्म की, ठीक है। जैन धर्म के बारे में यहाँ पर जानते हैं। इसी युग में अर्थात लगभग 2500 वर्ष पहले जैन धर्म के 24वें तथा अंतिम तीर्थंकर वर्धमान महावीर ने भी अपने विचारों का प्रसार किया। वह बज्जी संघ के लिच्छवी कुल के एक क्षत्रिय राजकुमार थे। मोस्ट इंपोर्टेंट यहाँ पर लाइन दी गई है आपके एग्जाम के लिए। आपके जो वर्धमान महावीर थे वो चौबीसवें व अंतिम तीर्थंकर माने जाते हैं। वह कहाँ से बिलोंग करते थे? वो आपके वज्जी संघ के लिच्छवी कुल के एक क्षत्रिय राजकुमार थे, ठीक है। इस संघ के विषय में तुमने अध्याय पांच में पढ़ा है। बिल्कुल महाजनपद काल में बज्जी बज्जी महाजनपद की यहाँ पर बात की गई थी, जो कि एक संघ है, संघ या इसको गढ़ कह लो, ठीक है। आगे यहाँ पर आपकी बताया गया है कि ठीक है, तीस वर्ष की आयु में उन्होंने घर छोड़ दिया था और जंगल में रहने लगे। कौन? महावीर स्वामी रहने लगे। बारह वर्ष तक उन्होंने कठिन तपस्या या यानी कि एकाकी जीवन व्यतीत किया। उनके बाद उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, ठीक है। आगे यहाँ पर बताया गया है उनकी शिक्षा सरल थी। सत्य जानने की इच्छा रखने वाले प्रत्येक स्त्री व पुरुष को अपना घर छोड़ देना चाहिए। उन्हें अहिंसा के नियमों का लड़ाई से पालन करना चाहिए, अर्थात किसी भी जीव को ना तो नष्ट कर देना चाहिए और ना ही उसकी हत्या करनी चाहिए। महावीर का कहना था कि सभी जीव जीना चाहते हैं और सभी के लिए जीवन प्रिय है। महावीर ने अपनी शिक्षा प्राकृत में दी। अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ यहाँ पर निष्कर्ष क्या निकला, ठीक है। जो आपके महावीर स्वामी थे, आपने बुद्ध की शिक्षाओं के बारे में वहां पर पढ़ लिया। उन्होंने कहा कि जीवन कष्ट से भरा है, दुखों से भरा है, किस कारण से? ये हमारी लालच और इच्छाओं की वजह से ऐसा होता है। और उन्होंने उनको तृष्णा यानी कि तन्हा के नाम से जाना, ठीक है। अब मैं यहाँ पर बात करता हूँ जैन धर्म के जो महावीर स्वामी थे, उन्हों उनकी जो शिक्षा थी वो एकदम सरल थी और उन्होंने सत्य जानने को सबसे कहा, चाहे स्त्री हो चाहे पुरुष हो। उन्होंने अहिंसा के नियम को अपनाया। किसको अपनाया? उन्होंने अहिंसा के नियम को अपनाया। इसका मतलब है किसी भी जीव की हत्या ना करो, किसी भी जीव का मत मारो, ठीक है। तो यहाँ पर यही उनका कहना है, ठीक है।
तो उनकी जो भाषा थी वो प्राकृत में थी। महावीर की जो मतलब कि जैन धर्म की मैं भाषा की बात करूं वो आपकी प्राकृत में थी। मैं अगर बौद्ध की बात करूं उनकी भी भाषा आपकी प्राकृत में थी। दोनों की ही भाषा यहाँ पर प्राकृत में ही थी, ठीक है, जो कि जनसाधारण भी उनके अनुयायियों की भी शिक्षा में समझ सकें। देश के अलग-अलग हिस्सों में प्राकृत के अलग-अलग रूप में प्रचलित थे। प्रचलन के आधार पर यह भी उनके अलग-अलग नाम थे। जैसे कि मगध में बोली जाने वाली प्राकृत भाषा को क्या कहा जाता था? मागधी कहा जाता था। आगे यहाँ पर बात की गई है, जैसे नाम से जाने के महावीर के अनुयायियों को भोजन के लिए भिक्षा मांगकर सादा जीवन व्यतीत बिताना पड़ता था। उन्हें पूरी तरह ईमानदार होना पड़ता था। चोरी ना करने की उन्हें सख्त हिदायत दी जाती थी। उन्हें ब्रह्मचर्य का पालन करना होता था। पुरुषों को वस्त्रों सहित सब कुछ त्याग देना पड़ता था। पुरुषों को वस्त्रों के सहित सब कुछ त्याग देना पड़ता था। ये बात की जा रही है जैन धर्म की, यानी कि महावीर स्वामी के जो अनुयायी थे, ठीक है, जो उनके शिष्य थे। आगे यहाँ पर आपका बताया गया है कि अधिकांश व्यक्तियों को एक ऐसे कड़े नियमों का पालन करना पड़ता था जो कि कठिन नियम था। फिर भी हजारों व्यक्तियों ने इस नई जीवन शैली को जानने और सीखने के लिए अपने घरों को छोड़ दिया, ठीक है। आगे यहाँ पर बताया गया कई अपने घरों पर ही रहे और भिक्खु भिक्खुणी बने, ठीक है, भोजन प्रदान कर उनकी सहायता करते रहे। यहाँ पर मुख्य तौर पर आपने समझ लिया, जो आपके जो आपका बौद्ध धर्म था वो तो एक सरल था, जैन भी आपका सरल था, लेकिन इसमें नियम थोड़े कठिन थे, ठीक है। तो इसमें हजारों व्यक्तियों ने आप क्या दिया, सहायता प्रदान की, और सभी लोग इसको घर घर इसमें घर छोड़ने की भी प्रथा थी। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि सभी ने अपने घर छोड़ दिए, किस धर्म में? बौद्ध में भी छोड़ते हैं और जैन धर्म में। यहाँ पर महत्वपूर्ण लाइन दी गई है, मुख्यतः व्यापारियों ने जैन धर्म का समर्थन किया। मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन है आपके एग्जाम के लिए, और क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में यहीं से पूछा जा चुका है। जो जैनवाद है, जो जैन धर्म है, उसका जो मुख्य तौर पर समर्थन किया था वो व्यापारी लोगों ने किया था। कौन से लोगों ने? व्यापारी लोगों ने किया था, ठीक है। आपके उस वक्त में आपके चार वर्ग हुए थे। चार वर्ग में ब्राह्मण पहले नंबर पर था, ब्राह्मण, ठीक है, ब्राह्मण, उसके बाद ब्राह्मण के बाद में आपका क्षत्रिय आता था, ब्राह्मण के बाद क्षत्रिय, उसके बाद वैश्य, वैश्य के बाद में आपका आता था अंतिम में शूद्र। तो आपको यहाँ पर बताना है कि जो व्यापारी वर्ग था वो किस श्रेणी यानी कि वर्ग में आता था। वो आता था आपके वैश्य में, ठीक है। किसमें आता था? वैश्य वर्ग में आपका आता था व्यापारी। क्वेश्चन आपके एग्जामिनर ने यहीं से पूछा है कि जो आपका जैन धर्म है उसका समर्थन सबसे अधिक किसने किया। आइए मैं सबसे पहले आपको क्वेश्चन यहाँ पर बताता हूँ। जैनवाद के प्रमुख समर्थन निम्नलिखित में से कौन सा वर्ग है? वहां पर बात की गई है व्यापारी की। किस वर्ग ने इनका समर्थन किया? व्यापारी लोगों ने इनका समर्थन किया था जैन धर्म का। लेकिन आपके इसमें व्यापारी तो आपका यहाँ पर दिया गया नहीं है। ब्राह्मण है, क्षत्रिय, वैश्य है और शूद्र है। मैंने आपको बताया ही कि बताया है कि जो व्यापारी वर्ग है वो आपके वैश्य श्रेणी में आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर वैश्य हो जाएगा, जिन्होंने क्या किया है, जैन धर्म में मुख्य तौर पर सर्वाधिक समर्थन दिया है। यहाँ पर आप लोगों ने समझ लिया कि जो व्यापारी वर्ग था उन्होंने जैन धर्म का समर्थन किया, जबकि किसानों ने इन नियमों का पालन अत्यंत कठिन था, यानी कि किसानों के लिए इन नियमों का पालन करना बहुत ज़्यादा कठिन था, क्योंकि फसल की रक्षा के लिए उन्हें कीड़े मकोड़ों को मारना पड़ता था। बाद की सदियों में जैन धर्म उत्तर भारत के कई हिस्सों के साथ गुजरात, तमिलनाडु, कर्नाटक में फैल गया। महावीर तथा उनके अनुयायियों की शिक्षाएं कई शताब्दियों तक मौखिक रूप से रहीं। वर्तमान रूप में उपलब्ध जैन धर्म की शिक्षाएं लगभग 1500 साल पहले गुजरात के बल्लभी नामक स्थान पर लिखी गई थी। मोस्ट इंपोर्टेंट यहाँ पर लाइन बताई गई है, ठीक है। इस जो यहाँ पर आपकी ये पॉइंटें यानी कि लाइन यहाँ पर दी गई है, ये लाइनें आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो यहाँ पर जो किसान वर्ग था उनके लिए कठिन नियम था, क्योंकि उन्हें अपनो फसल को बचाने के लिए कीड़े मकोड़ों को मारना पड़ता था। और जो आपका जैन धर्म था ये उत्तर भारत के कई हिस्सों के साथ साथ गुजरात यानी कि दक्षिण, यानी कि ये पश्चिम भारत की बात करें, ये दक्षिण भारत की बात करें, दक्षिण भारत, तमिलनाडु, कर्नाटक में भी फैल गया। और यहाँ पर एक लाइन तो ज़्यादा ही महत्वपूर्ण है कि गुजरात के बल्लभी नामक स्थान पर इनकी रचनाएं लिखी गई थी। कब? 1500 साल पहले, ठीक है। आपकी यहाँ पर एक और मुख्य तौर पर आपकी यहाँ पर बात की गई जैन की। जैन का जो अर्थ होता है वो होता है जिन। जैन का अर्थ क्या होता है? जिन। और जिन का अर्थ होता है विजेता। जिन का अर्थ क्या होता है? विजेता, ठीक है। यहाँ पर साफ तौर पर दिया गया है जिसका अर्थ होता है विजेता, ठीक है। आइए आगे मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। अब बात यहाँ पर करते हैं संघ की, ठीक है। संघ की यहाँ पर बात करते हैं, महत्वपूर्ण है संघ आपके एग्जाम के लिए। कई बार क्वेश्चन इन्हीं लाइनों से रिपीट किए जाते हैं, बार-बार क्वेश्चन आते हैं। मैं आपको यहाँ पर सब कुछ बताऊंगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय मुझे ज़रूर दें, ठीक है। तो यहाँ पर संघ की मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ। महावीर तथा बुद्ध दोनों का ही मानना था कि घर का त्याग करने पर ही सच्चे ज्ञान की प्राप्ति हो सकती है। ऐसे लोगों के लिए उन्होंने संघ नामक संगठन बनाया, जहाँ पर घर का त्याग करने वाले लोग एक साथ रह सकें। तो यहाँ पर आप लोगों ने क्या समझा?
आप लोगों ने समझा, मैं महावीर की बात करूं या जै बुद्ध की बात करूं, दोनों ने ही घर त्याग करने की बात की। किसकी बात की? घर त्याग करने की बात की। और इसी लाइन से एग्जामिनर ने क्वेश्चन भी एग्जाम में बना दिया। आइएगा क्वेश्चन को यहाँ पर कर लेते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पर बात करेंगे। क्वेश्चन एग्जामिनर ने इस प्रकार पूछा, क्या निम्नलिखित में से किनका विश्वास था कि केवल जो अपने घरों को छोड़ते हैं वे ही सच्चा ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं? उसी लाइन से क्वेश्चन यही डायरेक्ट पूछा एग्जामिनर ने, आप यहाँ पर समझ पा रहे होंगे। महावीर एवं पार्श्वनाथ, महावीर और बुद्ध, आपकी यहाँ पर बात ही की गई है दो धर्म की, महावीर और बुद्ध दोनों का ही मानना था अगर कोई घर अपना छोड़ता है, घर का त्याग करता है तो वह सच्चा ज्ञान प्राप्त कर सकता है। ऑप्शन यहाँ पर टू इसका राइट आंसर होगा, महावीरा एंड बुद्धा। आगे यहाँ पर बताया गया है कि संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए बनाए गए नियम विनय पिटक नामक ग्रंथ में मिलते हैं। विनय पिटक से हमें पता चलता है कि संघ में पुरुषों और स्त्रियों की रहन सहन की जो व्यवस्था थी वो कैसी थी। सभी व्यक्ति संघ में प्रवेश ले सकते थे। हालांकि प्रवेश के लिए बच्चों को अपने माता-पिता से, दासों को अपने स्वामी से, राजा को यहाँ काम करने वाले लोगों से, राजा आगे यहाँ पर बात की गई है, कर्जदारों, देव देनदारों से अनुमति लेनी पड़ती थी। एक स्त्री को इसके लिए अपने पति से अनुमति लेनी पड़ती थी। यहाँ पर आप लोगों ने एक चीज समझ ली होगी, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर पुनः रिपीट ध्यान में करवा देता हूँ, ठीक है। तो जो घर छोड़ने की प्रथा थी दोनों ही धर्म ने अपना रखी थी, महावीर और बुद्ध, ठीक है, दोनों धर्म जैन और बुद्ध। फिर आगे यहाँ पर मैंने बताया आपको विनय पिटक, विनय पिटक जो ग्रंथ है इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन कम से कम एग्जाम, एग्जाम में आपके तीन चार बार तो रिपीट इसी विनय पिटक से हो चुका है। विनय पिटक जो है वो किससे संबंधित है? ये जो आपका संबंधित है ये जो बौद्ध भिक्षु हैं बौद्ध धर्म से है, ठीक है। संघ में रहने वाले बौद्ध भिक्षुओं के लिए नियम से संबंधित है, नियमों से संबंधित है आपके। इससे क्या पता चलता है कि संघ में स्त्री पुरुष की रहने की व्यवस्था कैसी है, मजदूर, कर्जदार, माता पिता, ये सभी लोग वहां पर रह सकते थे। पुत्र को माता पिता से अनुमति लेनी पड़ती थी, स्त्रियों को अपने पति से अनुमति लेनी पड़ती थी। आइए मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन दिखाता हूँ विनय पिटक से किस प्रकार एग्जामिनर ने यहाँ पर दो टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे हैं। पहला तो क्वेश्चन एग्जामिनर ने विनय पिटक से इस प्रकार पूछा है कि विनय पिटक एक ग्रंथ है जो अभिलेखित करता है, क्या अभिलेखित करता है? जैन धर्म से नहीं है, वैदिक कर्म कांड से भी नहीं है, शिक्षकों के मध्य बातचीत भी नहीं है, बौद्धों के नियम से संबंधित है। राइट आंसर यहाँ पर होगा बुद्धिस्ट रूल, बौद्धों के नियम, बौद्ध के जो संघ के रूल हैं उन संघ के रूल से आपका ये संबंधित है, जिसमें स्त्री पुरुष सभी इसमें शामिल हो सकते हैं, प्रवेश ले सकते हैं। स्त्री को अपने पति से, पुत्र को अपने माता पिता से और सभी सभी यहाँ पर रह सकते हैं, सभी को अनुमति आप मतलब कि लेनी पड़ती थी, ठीक है। गुलाम को अपने स्वामी से लेनी पड़ती थी, आपको मैंने वहां पर बताया था। आपने समझ लिया कि विनय पिटक से किस प्रकार से क्वेश्चन एग्जामिनर ने आपसे यहाँ पर पूछा है। अन्य क्वेश्चन भी एग्जामिनर ने विनय पिटक से पूछा है, वो क्वेश्चन यहाँ पर आप देख सकते हैं। यह जो क्वेश्चन है एग्जामिनर ने इस प्रकार पूछा है कि विनय पिटक ग्रंथ निम्नलिखित में से किससे संबंधित है, तो किससे है? यह बौद्ध संघ के नियम से। राइट आंसर यहाँ पर होगा ऑप्शन फोर। आगे यहाँ पर बताया गया है कि संघ में प्रवेश लेने वाले जो स्त्री पुरुष थे उनका जीवन सादा हुआ करता था, यानी कि सादा जीवन बिताते थे। वे अपना अधिकांश समय ध्यान में करते थे, बिताते थे और दिन के एक निश्चित समय में शहरों व गांव में जाकर भिक्षा मांगते थे। यही कारण उन्हें भिक्खु तथा भिक्खुणी, साधु के लिए शब्द कौन सा है? भिक्खुणी है, और भिक्खु आपकी स्त्री के लिए प्रयुक्त किया जाता था। वे आम लोगों को शिक्षा देते थे और एक दूसरे की सहायता भी करते थे। किसी भी तरह की आपसी लड़ाई का निपटारा भी वे प्रायः बैठकों के माध्यम से भी किया करते थे। आगे यहाँ पर बात की गई है संघ में प्रवेश लेने वालों में ब्राह्मण भी शामिल था, क्षत्रिय, व्यापारी, मजदूर, नाई, गणिकाएं, दास भी इसी में सम्मिलित थे। इनमें से कई लोगों ने बुद्ध की शिक्षाओं के विषय में लिखा और कुछ लोगों ने संघ में जीवन के विषय में सुंदर कविताओं की भी रचना की। आगे अब मैं यहाँ पर बात करता हूँ बिहार की। यहाँ पर बिहार की जो बात की जाएगी, इस बिहार से भी क्वेश्चन एग्जामिनर ने इन्हीं लाइनों से बनाकर आपसे पूछा है। चलिए मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर बिहार की बात की जाएगी। बिहार का यहाँ से मतलब है कि जो आपके बौद्ध धर्म के जो लोग थे उनकी रहने की जो व्यवस्था थी, जो मकान था या कुछ भी उनको कह लो, आश्रम कह लो, ठीक है, उसी को बिहार के नाम से भी जानते हैं। जैन तथा बौद्ध भिक्षु पूरे साल एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते हुए उपदेश दिया करते थे। केवल वर्षा ऋतु में जब यात्रा करना कठिन हो जाता था तो वे एक स्थान पर ही निवास करते थे। ऐसे समय में वे अपनी अनुयायियों द्वारा उद्यानों में बनाए गए अस्थायी निवासों तथवा अथवा पहाड़ी क्षेत्रों की प्राकृतिक गुफाओं में रहा करते थे। यहाँ पर बात की, की जा रही है जैन और बौद्ध भिक्षु की। जब कठिन यात्रा हुआ करती थी, वर्षा होने लगती थी, तब उनको अस्थायी निवास स्थान जैसे पहाड़ी क्षेत्र की बात करो या गुफाओं में उनको रहना पड़ता था। फिर जैसे जैसे समय बीतता गया, समय में बदलाव आता गया, तो भिक्षु भिक्षुणियों ने स्वयं तथा उनके समर्थकों ने अधिक स्थायी शरण स्थलों की आवश्यकता का अनुभव किया और कई शरण स्थल बनाए जिन्हें बिहार कहा जाने लगा। ठीक है, बिहार कहा जाने लगा। क्वेश्चन तो यहाँ से पूछा गया है, आरंभिक बिहार, प्रारंभिक बिहार, आरंभिक बिहार कैसा बिहार? आरंभिक जो पहले के बिहार हुआ करते थे रहने की व्यवस्था, वो जो बिहार हैं वो किससे बनाए गए? आरंभिक बिहार आपके लकड़ी से बनाए गए। मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन आपकी एग्जाम के लिए, आरंभिक, जो आरंभिक बिहार मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, आरंभिक बिहार किससे बनाए गए?
लकड़ी से, लकड़ी से बनाए गए। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन, इसीलिए मैंने यहाँ पर लिख दिया। लकड़ी याद रखिएगा, मैं अभी क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिखाऊंगा, मैं यहाँ पर आगे भी आपको बता देता हूँ, ठीक है। इसके बाद ईंटों का प्रयोग हुआ, पहले आपकी लकड़ी का प्रयोग हुआ, लकड़ी, उसके पश्चात आपकी ईंट का प्रयोग हुआ, उसके पश्चात ईंट का प्रयोग होने लगा। और पश्चिमी भारत में विशेषकर कुछ बिहारों में पहाड़ों को खोदकर, बाद में पहाड़ों की बात आ जाएगी, बाद में पहाड़ों पर भी उनके निवास स्थल बनाए जाने लगे। यहाँ पर आपने क्या सीखा, जो जैन या बौद्ध के जो भिक्खु या भिक्खुड़ी लोग थे, उन्होंने सबसे आरंभिक जो आपके थे बिहार, उन्होंने लकड़ी की सहायता से बनाए, लकड़ी के बनाए, उसके पश्चात ईंट से बनाए, उसके पश्चात पहाड़ों में वो रहने लगे, वो बात अलग की है। आइए मैं आपको यहाँ पर क्वेश्चन करवाता हूँ। एग्जामिनर ने क्वेश्चन आपसे इस प्रकार से पूछा है कि जैन और बौद्ध भिक्खु भिक्खुड़ियों के लिए आरंभिक विहार बने थे। आरंभिक विहार आपसे पूछा गया है, बाद का नहीं पूछा गया है। तो आरंभिक किससे बने थे? लकड़ी से बने थे। किससे? लकड़ी के बने थे। उसके पश्चात आपकी ईंट आई, ईंट के बाद पत्थर आपके आए। तो आपने यहाँ पर क्या समझा, सबसे पहले लकड़ी के बनाए गए। आप यहाँ पर समझ सकते हैं कि एग्जामिनर किस प्रकार से क्वेश्चन आपको CTET social science में देता है। तो आप यहाँ पर हर चीज़ समझिएगा, ठीक है। अगर वीडियो को अभी तक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है, अभी लाइक कर दें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दें। चैनल को भी अभी सब्सक्राइब कर लें। चलिए यहाँ पर आगे मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट यहाँ पर दिए गए हैं। प्रायः किसी धनी व्यापारी, राजा अथवा भूस्वामी द्वारा दान में दी गई भूमि पर विहार का निर्माण होता था। स्थानीय व्यक्ति भिक्खु भिक्खुड़ियों के लिए भोजन, वस्त्र, दवाइयाँ लेकर आते थे। कौन? राजा लेकर आता था या बड़ा जमींदार जिसको भूस्वामी भी कह सकते थे। वही लोग भिक्खु भिक्खुड़ी के लिए विहार का निर्माण करवाते थे, ठीक है। उसके बदले भिक्खु और भिक्खुड़ी लोगों को शिक्षा दिया करते थे। आगे आने वाले कई शताब्दियों में बौद्ध धर्म उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों के साथ बाहरी क्षेत्रों में भी फैल गया। अब आगे यहाँ पर बात की गई है महत्वपूर्ण कुछ बिंदु की। इस समय बौद्ध धर्म की एक नई धारा महायान का विकास हुआ। किसका? महायान का विकास हुआ। महायान से संबंधित क्वेश्चन आपके एग्जाम में खूब पूछे जाते हैं, तो महत्वपूर्ण है। आपने अगर इस इस लाइन को कंप्लीट कर लो, ठीक है, इस लाइन को कंप्लीट कर लो और उसके पश्चात आपकी यहाँ पर ये लाइन दी गई, इस लाइन को कंप्लीट कर लो, आपको किसी भी प्रकार की कोई भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं महायान की जो धारा है उसका विकास हुआ, उसमें क्या था?
इसकी दो विशेषताएं थी, इसकी दो विशेषताएं महत्वपूर्ण हैं आपकी एग्जाम के लिए महायान की, ठीक है। आपसे एग्जामिनर ने क्वेश्चन भी यहाँ से भर भर के पूछे, उन सभी क्वेश्चन को भी मैं करवा दूंगा, ठीक है। तो जो पहली आपकी विशेषता थी, पहली जो विशेषता विशेषता थी वो आपकी मूर्तियों में बुद्ध की उपस्थिति सिर्फ कुछ संकेतों के माध्यम से दर्शाई जाती थी। मिसाल के तौर पर उनकी निर्वाण प्राप्ति को पीपल के पेड़ की मूर्ति के साथ दर्शाया जाता था। अब बुद्ध की प्रतिमाएं बनाई जाने लगी, इनमें अधिकांश मथुरा में तो कुछ तक्षशिला में बनाई जाने लगे। यहाँ पर पहली विशेषता जो महायान धारा की थी वो क्या थी, वो आपने यहाँ पर समझी। मूर्तियों के साथ बुद्ध की बुद्ध की प्रतिमाएं भी बनाई जाने लगी, जो कि उनको ज्ञान कहाँ से प्राप्त हुआ था, पीपल के पेड़ के नीचे हुआ था, तो पीपल को भी उसमें दर्शाया जाने लगा और उनकी प्रतिमाएं तो बनाई जाने लगी। और कहाँ पर बनाई जाने लगी, मथुरा और तक्षशिला में। याद रखिएगा स्थान आपके महत्वपूर्ण है, एग्जामिनर इन स्थान को बदल कर भी दे सकता है, जो कि गलत कथन हो जाता है, मथुरा की जगह वाराणसी कर देता है। तो इस इन चीज़ों को भी आपको याद रखना पड़ेगा। मथुरा और तक्षशिला की यहाँ पर बात की गई। पहली विशेषता आपने यहाँ पर कंप्लीट कर ली, पहली विशेषता। अब मैं बात करता हूँ दूसरी विशेषता की, ठीक है। दूसरी विशेषता थी कि या दूसरा जो परिवर्तन था वो था बोधिसत्व में आस्था को लेकर आया। पहला आपका क्या था, पहला आपका वहां पर था महायान, ठीक है। अब बात करें परिवर्तन बोधिसत्व की जो आस्था लेकर आए। बोधिसत्व उन्हें कहते हैं जो ज्ञान की प्राप्ति के बाद एकांतवास करते हुए ध्यान साधना कर सकते हैं, लेकिन ऐसा करने से बजाय वे लोगों को शिक्षा देने और मदद करने के लिए सांसारिक परिवेश में ही रहना ठीक समझने लगे, ठीक है। तो उनका जो बोधिसत्व का मतलब क्या है, उनका मतलब क्या था, उन्हें जो ज्ञान की प्राप्ति के बाद उनको ज्ञान प्राप्त हो जाए उसके पश्चात वो एकांत में रहें, साधना करें, ठीक है। लेकिन ऐसा करने के बजाय वे लोगों को शिक्षा देने और मदद करने के लिए सांसारिक परिवेश में ठीक समझने लगे थे बाद में, ठीक है। और धीरे धीरे बोधिसत्व की पूजा काफ़ी लोकप्रिय हो गई और पूरे मध्य एशिया, चीन और बाद में कोरिया, जापान तक फैल गई, ठीक है। तो यहाँ से जो आपकी पहली लाइन थी इस लाइन से भी क्वेश्चन पूछा गया है, और जो दूसरी लाइन है आपकी दूसरी लाइन से भी यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पर करवा दूंगा। अब मैं थोड़ी एक लाइन और यहाँ पर रह चुकी है, इस लाइन को भी यहाँ पर करवा देता हूँ। बौद्ध धर्म का प्रसार पश्चिमी दक्षिणी भारत में हुआ। पश्चिम में आपका गुजरात याद रखिएगा, गुजरात। दक्षिण में आपका तमिलनाडु, कर्नाटक, तमिलनाडु और कर्नाटक को याद रखिएगा, जहां बौद्ध भिक्षुओं के लिए रहने के लिए पहाड़ों में दर्जनों गुफाएं खोदी गई हैं। आगे यहाँ पर बात की गई है कि बौद्ध धर्म दक्षिण पूर्व की ओर श्रीलंका, म्यांमार, थाईलैंड, इंडोनेशिया भी है, थाईलैंड के साथ इंडोनेशिया सहित दक्षिण पूर्वी एशिया के अन्य भागों में फैला था। थेरवाद नामक बौद्ध धर्म का आरंभिक रूप इन्हीं क्षेत्रों में कहीं अधिक प्रचलित था। कौन सा? थेरवाद।
ठीक है, ये भी आपका प्रचलित था। ठीक है, तो आपके एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ से पूछे गए थे। उन क्वेश्चन को मैं यहाँ पर सबसे पहले करवा देता हूँ, फिर मैं आगे यहाँ पर बात करूँगा। एग्जामिनर ने क्वेश्चन महायान बौद्ध धर्म से इस प्रकार से पूछा है। ठीक है, तो महायान बौद्ध धर्म के अंतर्गत मूर्तियों में बुद्ध की उपस्थिति सिर्फ कुछ संकेतकों के माध्यम से दर्शाई जाती थी। बुद्ध की प्रतिमाएं बनाई जाने लगी, बोधिसत्व को नहीं स्वीकारा गया क्योंकि उन्हें अभी तक ज्ञान की प्राप्ति करना बाकी था। मूर्ति कला के रूप में मथुरा एवं तक्षशिला का पतन हुआ। कौन सा यहाँ पर राइट आंसर होगा? पतन तो नहीं हुआ, जबकि ये विकसित हुए थे मूर्ति कला के रूप में। ठीक है, महायान बौद्ध धर्म के अंतर्गत मुख्य तौर पर बुद्ध की प्रतिमाएं बनाई जाने लगी थी और उससे पहले आपकी कुछ संकेतकों के माध्यम से दर्शाई जाती थी। जब आपका महायान बौद्ध नहीं था उससे पहले क्या हुआ करता था, मूर्तियों की कुछ उपस्थिति यानी कि संकेतकों के माध्यम से दर्शाई जाती थी। इसलिए यहाँ पर राइट आंसर आपका ऑप्शन टू होगा। और महायान जब धारा आपकी आ चुकी थी उसके साथ बोधिसत्व भी स्वीकारे गए थे, बोधिसत्व भी विकसित होने लगे थे। ठीक है, तो यहाँ पर इसमें नहीं दिया गया, ये भी गलत, ये भी गलत। ठीक है, ये इससे पहले की बात यहाँ पर की गई है, जबकि यहाँ पर राइट आंसर आपका ऑप्शन जो टू है वो यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, बुद्ध की प्रतिमाएं आपकी बनाई जाने लगी थी। अगला क्वेश्चन एग्जामिनर ने इस प्रकार से पूछा है, आप इस क्वेश्चन को यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर कैसे पूछा है कि ए और बी यानी कि कथन के रूप में यह भी पूछा है, कथनों पर बौद्ध महायान के संदर्भ में विचार कीजिए और सही उत्तर का यहाँ पर आपको चयन करना है। बौद्ध धर्म में इस रूप में बुद्ध की उपस्थिति कुछ एक संकेतकों का उपयोग करते हुए मूर्तियों में दिखाई गई थी। बिल्कुल सही बात है, मतलब कि बौद्ध धर्म में इस रूप में बुद्ध की जो उपस्थिति थी कुछ संकेतकों का उपयोग करते हुए मूर्तियों में दिखाई गई थी। महायान से पहले, मतलब बात पहले की यहाँ पर बात की गई है, महायान बौद्ध आने के साथ ही बोधिसत्व में विश्वास समाहित हुआ। बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। ठीक है, बी यहाँ पर बिल्कुल सही है। संकेतकों की यहाँ पर बात की गई है। जो यहाँ पर आपका जो बौद्ध महायान था उससे पहले यहाँ पर क्या बात की जाती थी, बुद्ध की उपस्थिति कुछ संकेतों का उपयोग करते हुए मूर्तियों में दिखाई गई थी। ये ये नहीं है, ये बौद्ध महायान की विशेषता नहीं है, ये पहले की विशेषता है जब आपका महायान नहीं हुआ करता था। तो ए तो यहाँ पर गलत हो चुका है, ए यहाँ पर कैसा हो चुका है, ए यहाँ पर आपका गलत हो चुका है, जबकि बी यहाँ पर सही हो जाएगा, उसके साथ बोधिसत्व समाहित हुआ था। तो मैं कह सकता हूँ यहाँ पर आपका जो ऑप्शन है वो बी को छोड़कर ए सही है, ए सही है जबकि बी गलत है। कैसे गलत है आपको यहाँ पर कंफ्यूजन लग रहा होगा, आइए मैं यहाँ पर आपको समझा देता हूँ। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पर आप एक चीज़ समझिएगा, यहाँ पर आप एक चीज समझिएगा, सबसे पहले यहाँ पर मैं बात कर, कर लेता हूँ कि पहले मूर्तियों में बुद्ध की उपस्थिति सिर्फ कुछ संकेतकों माध्यम से दर्शाई जाती थी। बाद में क्या हुआ, बाद में अब बुद्ध की प्रतिमाएं बनाई जाने लगी। ठीक है, पहले मूर्तियों में कुछ दिखाया जाता था, लेकिन अब क्या होने लगा, उनको प्रतिमाएं दर्शाई जाने लगी। ठीक है, तो यहाँ पर ये वाला नहीं होगा, ये पहले की यहाँ पर बात की गई है। ठीक है, पहले की यहाँ पर बात की गई, इसीलिए आप लोग यहाँ पर कंफ्यूज हो रहे थे। ठीक है, अब यहाँ से आपका क्वेश्चन पूछा गया है कि परिवर्तन बोधिसत्व को लेकर भी आया था, जिसको मैंने आपको यहाँ पर बता दिया था। नालंदा यहाँ पर आपका महत्वपूर्ण है, नालंदा आपका एक विश्वविद्यालय भी है। ठीक है, प्राचीन काल में स्वयं त्याग जो है वो एक चीनी यात्री था, उसी के समय में प्रसिद्ध बौद्ध विद्या केंद्र नालंदा बिहार में अध्ययन किया उसने। किसने? स्वयं जो है तिसांग है, जो कि चीनी बौद्ध यात्री था, उसने नालंदा विश्वविद्यालय में इसका अध्ययन किया। उसके बारे में उसने खूब यहाँ पर लिखा। यहाँ के शिक्षक योग्यता और बुद्धि में सबसे आगे हैं। बुद्ध के उपदेशों पर वह पूरी ईमानदारी से पालन करते हैं। मठ के नियम काफ़ी सख्त हैं, जिन्हें सबको मानना पड़ता है। पूरे दिन वाद विवाद चलते ही रहते हैं, जिनसे युवा और वृद्ध दोनों ही एक दूसरे की मदद करते हैं। विभिन्न शहरों में विद्वान लोग अपनी शंकाएं दूर करने के लिए यहाँ आते हैं। नए आगंतुकों से पहले यहाँ द्वारपाल भी कठिन प्रश्न पूछते हैं। ठीक है, तो ऐसे यहाँ पर वार्तालाप की गई है। आगे यहाँ पर जीवन के चरण की बात की गई, आश्रम की यहाँ पर बात की गई। यहाँ पर ये चीज़ भी महत्वपूर्ण है। आश्रम शब्द का तात्पर्य जीवन के एक चरण से है। ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास नामक चार आश्रमों की यहाँ पर व्यवस्था की गई थी। पहला आपका ब्रह्मचर्य, दूसरा गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। ब्रह्मचर्य की एक अवस्था होती है आपकी, और गृहस्थ, गृहस्थ आप सभी लोग जानते हैं, वनप्रस्थ जंगल को जाना, संन्यास जो संन्यासी जीवन धारण कर ले। तो मैं आपको यहाँ पर एक एक करके समझा देता हूँ। ब्रह्मचर्य के अंतर्गत ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य से अपेक्षा की जाती थी कि इस चरण के दौरान वे सादा जीवन बिताकर वेदों का अध्ययन करेंगे। गृहस्थ आश्रम में वे विवाह करके एक गृहस्थ के रूप में रहना होता है, और वानप्रस्थ के अंतर्गत उन्हें जंगल में रहकर साधना करनी पड़ती है और उनके उन्हें सब कुछ त्याग कर संन्यासी बन जाता है। आश्रम व्यवस्था में लोगों को जीवन का कुछ एक जो हिस्सा है वो ध्यान में भी लगाने को बल देता है। ठीक है, एक बार और यहाँ पर आप क्वेश्चन को देख लीजिएगा। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा बौद्ध धर्म के त्रिरत्नों में से नहीं है? बुद्ध, धम्म, अहिंसा और संघ। राइट आंसर यहाँ पर आपका क्या होगा, यहाँ पर अहिंसा आपकी हो जाएगी। अहिंसा आपकी जैन धर्म से संबंधित है। महावीर स्वामी ने अहिंसा के बारे में बातें कही थी। राइट आंसर यहाँ पर आपका अहिंसा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या है, महायान बौद्ध धर्म के अंतर्गत यहाँ पर बात की गई है। ठीक है, मूर्तियों में बुद्ध की उपस्थिति सिर्फ कुछ संकेतकों के माध्यम से दर्शाई जाती थी, महायान बौद्ध धर्म के अंतर्गत नहीं दर्शाई जाती थी। ये पहले की यहाँ पर बात की जा रही। बुद्ध की प्रतिमाएं जो हैं वो बनाई जाने लगी थी, बिल्कुल बनाई जाने लगी थी। बोधिसत्व को भी नहीं स्वीकारा, स्वीकारा गया था, गलत हो जाएगा।
और यहाँ पर मथुरा एवं तक्षशिला का पतन नहीं हुआ, जबकि यहाँ पर मूर्तियां बनाई जाती थी, मूर्ति कला के ये केंद्र माने जाते थे, इसलिए गलत हो जाएगा। राइट आंसर यहाँ पर कौन सा होगा? राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन टू यहाँ पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कहता है कि कथन ए और बी पर विचार कीजिए, बौद्ध महायान के संदर्भ में स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पढ़ना है बौद्ध धर्म के रूप में, इस रूप में बुद्ध की उपस्थिति कुछ एक संकेतकों का उपयोग करते हुए मूर्तियों में दिखाई, गलत होगा। कुछ एक संकेतकों का प्रयोग नहीं, जबकि कई मतलब कि उसमें अधिक से अधिक प्रतिमाओं के रूप में दर्शाई जाने लगी, जो कि मथुरा और तक्षशिला इसके केंद्र माने जाते थे, ठीक है। तो महायान बौद्ध आने के साथ साथ बोधिसत्व में विश्वास समाहित हुआ, सही हो जाएगा। बी यहाँ पर केवल सही है, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पर टू इसका राइट होगा, ए गलत और बी सही। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कहता है, अगला क्या कहता है, इस क्वेश्चन को भी यहाँ पर देख लीजिएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन आपका कहता है कि निम्नलिखित स्तूपों में से किस एक स्थान को उस स्थान के रूप में चिन्हित किया गया जब बुद्ध ने पहली बार उपदेश दिया था? सारनाथ, सारनाथ का एक स्तूप है, वहीं पर इसको चिन्हित किया जाता है। आइए अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं। बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ, कहाँ से प्राप्त हुआ? बोध गया, जो कि बिहार में है आपका बोध गया, पीपल के वृक्ष के नीचे उनको ज्ञान प्राप्त हुआ था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, विनय पिटक एक ग्रंथ है जो अभिलेखित करता है बौद्धों के नियम, बौद्धों के जो संघ के नियम है, किसके नियम? संघ के जो नियम है उससे संबंधित आपका ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है आपका, बौद्ध धर्म में बोधिसत्व थे, बोधिसत्व थे कौन थे? वे लोग जिन्होंने निर्वाण प्रबोध प्राप्त किया, बौद्ध विद्वान थे, बुद्ध की प्रतिमाएं थे। वे लोग जिन्होंने निर्वाण, निर्माण या प्रबोध प्राप्त किया हो, ये ऐसे लोग थे जिन्होंने ज्ञान प्राप्त किया था। क्या प्राप्त किया था? ज्ञान प्राप्त किया था, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सा राइट होगा, निर्वाण प्राप्त किया था या ज्ञान प्राप्त किया था? राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन एक इसका हो जाएगा, ठीक है। वे लोग जिन्होंने निर्माण यानी कि प्रबोध प्राप्त किया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है आपका, विनय पिटक ग्रंथ निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? बौद्ध संघ के नियम से आपका संबंधित है। अगला क्वेश्चन क्या था आपका, बौद्ध और जैन धर्म भिक्खु भिक्खुणियों के लिए आरंभिक विहार बने थे, ये बने थे आपके लकड़ी के, किससे? लकड़ी के आपके बने थे। उसके पश्चात ईंटों का प्रयोग, फिर पहाड़ों का प्रयोग हुआ था। अगला क्वेश्चन है कि बुद्ध द्वारा लालसाओं व इच्छाओं की तृष्णा को निम्नलिखित में से क्या बताया गया है? इसको बताया गया तन्हा या तृष्णा, तन्हा या तृष्णा इसको बताया गया है। राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन थ्री हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा गया, जैनवाद के प्रमुख समर्थन आपके थे व्यापारी वर्ग था, ठीक है। कौन सा वर्ग? व्यापारी वर्ग, जिसको वैश्य के नाम से भी जान सकते हैं। राइट जवाब यहाँ पर ऑप्शन इसका तीसरा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन इस प्रकार से एग्जामिनर ने पूछा, निम्नलिखित में से किनका विश्वास था कि जो केवल अपने घरों को छोड़ते हैं और ज्ञान को प्राप्त कर सकते हैं? महावीर और बुद्ध, इन दोनों दोनों के विश्वास यही थे, ठीक है। जो घर छोड़ता है वही ज्ञान को प्राप्त कर सकता है। अगला क्वेश्चन था आपके, निम्न में से किस साहित्यिक धरोहर का अर्थ गुरु के पास बैठना है समीप, ठीक है, तो इसका है उपनिषद। उपनिषद राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। वीडियो आपके लिए यहीं तक था। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।